LotusAyurvedaIndia में आपका स्वागत है। मैं हूं UtpalChaudhary। आज हम बात करेंगे कोहनी और घुटनों का कालापन दूर करेगा हमारा ये उपाय। आइए इसको हम बताते हैं किस तरह से आपको इस्तेमाल करना है। चेहरे की देखभाल पर तो हम गौर करते हैं, लेकिन शरीर की बाकी त्वचा पर नहीं। यही कारण है कि शरीर के कई हिस्से सामान्य त्वचा के रंग से ज़्यादा काले नज़र आते हैं, जैसे कोहनी और घुटना। इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं। हाथ और पैरों की त्वचा रूखी होना, धूप में ज़्यादा देर रहना, क्रीम या लोशन ना लगाना, साफ सफाई पर गौर ना करना। चिंता मत करें, अगर आपके घुटने और कोहनी भी काले हो गए हैं तो इसे घर बैठे आप ठीक कर सकते हैं या कर सकती हैं। त्वचा का कालापन दूर करने के लिए बादाम का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। बादाम का तेल बालों के लिए ही नहीं बल्कि त्वचा के लिए भी फायदेमंद माना जाता है। घर बैठे काले घुटने और कोहनी का इलाज कैसे कर सकते हैं आप, मैं आपको बता रहा हूँ। त्वचा के कालेपन को कैसे दूर करता है बादाम का तेल। जैसा कि हमने आपको बताया कि त्वचा में नजर आने वाले कालेपन के पीछे कई कारण हो सकते हैं। एक, एक कारण है धूप में ज़्यादा देर रहना। बादाम तेल में पॉलीफेनोल्स, फ्लेवोनॉइड्स, पॉलीअनसेचुरेटेड जैसे फैटी एसिड होते हैं। इन गुणों की त्वचा से इन गुणों की मदद से त्वचा को सूर्य की किरणों से होने वाले प्रभाव से बचा सकते हैं। बादाम के तेल से डार्क सर्कल्स का इलाज भी किया जाता है। त्वचा में कालापन बढ़ाने, त्वचा में कालापन बढ़ने का कारण अगर ड्राइनेस है तो बादाम का तेल त्वचा को नमी प्रदान करता है, जिससे त्वचा की रंगत सुधरती है। बादाम तेल लगाकर त्वचा की करें मालिश। कोहनी और घुटनों के कालापन दूर करने के लिए बादाम तेल का इस्तेमाल करें। बादाम तेल में विटामिन ई मौजूद होता है। विटामिन ई त्वचा की रंगत साफ करने में मदद करता है। बादाम तेल की 3 से 4 बूंदें लें और कोहनी और घुटने पर लगातार मालिश करें। सुबह शाम मालिश करने से त्वचा का रूखापन और कालापन जल्दी दूर हो जाएगा।
कोहनी और घुटने का कालापन दूर करने के लिए बादाम तेल को हल्दी के साथ पेस्ट बनाकर लगा सकते हैं। इसी तरह बादाम तेल में बेसन मिलाकर के त्वचा पर लगाने से त्वचा नई और चमकदार बनती है। एलोवेरा में एलोइन नाम का कंपाउंड होता है जो स्किन के गहरे रंग को हल्का करता है। इसमें बादाम तेल मिलाकर लगाने से कोहनी और घुटनों का कालापन जल्दी दूर होता है। कोहनी और घुटनों का कालापन दूर करने के लिए बादाम तेल को स्क्रब की तरह इस्तेमाल करें। एक कटोरी में नींबू का रस डालें, उसमें चीनी, शहद, बादाम का तेल मिलाएं। त्वचा को हल्के हाथ से स्क्रब करें। 20 मिनट के लिए त्वचा पर मिश्रण लगाकर छोड़ दें। इस उपाय से त्वचा साफ होगी और त्वचा में जमी डेड सेल्स की परत निकल जाएगी। आप बादाम का तेल आप घर पे भी बना सकते हैं। वैसे तो बादाम का तेल बाज़ार में मिलता है, लेकिन आप इसके गुणों को बढ़ाना चाहते हैं तो घर में ही बादाम का तेल तैयार करें। चलिए आपको बताते हैं ये तेल तैयार करने का आसान विधि। तो उसके लिए आपको सामग्री चाहिए बादाम, जैतून का तेल और विधि आपको बता रहा हूँ। बादाम को मिक्सी में डालकर पीस लें। इसके बाद बड़े टुकड़े को निकालकर दोबारा मिक्सी चलाएं। ये प्रक्रिया तब तक दोहराएं जब तक बादाम से तेल ना निकलने लगे। जब बादाम से तेल हल्का हल्का निकलने लगे तो जैतून का तेल मिला दें। एक बार और मिक्सी चलाएं ताकि बादाम के तेल में जैतून का तेल अच्छी तरह से मिल जाए। अब इस पेस्ट को बर्तन में निकालकर कमरे के तापमान पर रख दें। कुछ देर बाद आप नोटिस करेंगे कि पेस्ट से तेल अलग हो गया है। इस तेल को छानकर आप एक एयर कंटेनर में भरकर इस्तेमाल करें। तो ये था हमारा आज का उपाय। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं और चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन की घंटी बजा दें, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिलेंगे। धन्यवाद।